So hey guys, welcome back to my YouTube channel. So आज हम आपके सामने वापस से आ चुके हैं अपने एक Realistic portrait sketch लेकर। इसकी हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं, ये है इसका पार्ट वन। पार्ट वन में मैं आपको बताऊंगा कि मैंने इसकी आइज़ को कैसे ड्रॉ किया। ड्रॉ तो हमने कर ही लिया था, आइज़ को मैंने कैसे शेडिंग की और इसमें ब्लेंडिंग मैंने कैसे की, ये आपको मैं इसी पार्ट में बताऊंगा। अभी आप जैसे देख सकते हैं कि मैं अभी स्पेक्स में आ, क्या कहते हैं शेडिंग कर रहा हूँ। मैं यूज़ कर रहा हूँ सॉफ्ट charcoal pencil का, वो आपको मार्केट से ईजिली अवेलेबल हो जाएगी, अराउंड फोर्टीन टू फिफ्टीन रुपीज़ में आएगी आपकी पेंसिल। एंड ये मेरा हाइपर रियलिस्टिक पहला स्केच होने वाला है। जो मैं हाइपर रियलिस्टिक की सीरीज़ बनाऊंगा वो इसमें ये मेरा पहला स्केच रहेगा उस सीरीज़ में। इस स्केच के कई सारे पार्ट्स आने वाले हैं, फोर टू फाइव पार्ट्स में मैक्सिमम मैं ये इस स्केच को कंप्लीट करूंगा। ये अपने स्केच का फर्स्ट पार्ट है जिसमें मैं ओनली आपको आइज़ ड्रॉ करवाना सिखाऊंगा, कैसे आप आइज़ ड्रॉ करेंगे। सो आइए शुरू करते हैं कि आप कैसे आइज़ ड्रॉ कर सकते हैं। और अगर आपको रेफरेंस चाहिए हो तो मेरे को प्लीज़ इंस्टा पे DM करिएगा, मैं आपको वहाँ पर रेफरेंस भेज दूंगा। इंस्टाग्राम की आईडी के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सो, जैसा कि आप देख सकते हैं आ, मैं अभी स्पेक्स में सॉफ्ट charcoal pencil का यूज़ करके इसमें शेडिंग कर रहा हूँ। बिल्कुल आपको लाइट हाथ से शेडिंग करनी है, आपको कहीं भी ऐसा नहीं करना कि कहीं पे आपने लाइट हाथ यूज़ करा और कहीं पे टाइट हाथ अपना यूज़ करा है। आपको बिल्कुल एक यूनिफॉर्म मेथड में चलना है, मतलब कि बिल्कुल आपको कहीं भी ऐसा नहीं करना कि भाई आपने कहीं ज़्यादा डार्क कर दी और कहीं पे ज़्यादा लाइट कर दी। आपको यूनिफॉर्मली ही इस पर शेडिंग करनी है। जो आउटलाइन है वो मैंने पहले बना ली थी, मैंने ये भी बताया था आपको कि मैंने आउटलाइन कैसे बनाई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ पहले उस पर रीच करिए, मैं आपको आई बटन पे वो वीडियो दे दूंगा। एंड uh, आप देख सकते हैं वहाँ पर कि मैंने कैसे आउटलाइन ड्रॉ करी है। और ये अपना uh, क्या कहते हैं राइट साइड का स्पेक्स ऑलमोस्ट कंप्लीट होने को आ चुका है। वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। आपको ऐसे ही समझ आएगा कि मैंने कैसे इस पर वर्क किया है, आइज़ को मैंने कितना अच्छे से रियलिस्टिक ड्रॉ किया है। आपको फाइनल रिजल्ट बहुत ही शानदार मिलने वाला है। इस वीडियो में आपको मैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताने वाला हूँ। आपको टू फिफ्टी के महंगे स्टम्प्स, पेपर स्टम्प यूज़ नहीं करने हैं, टेंशन मत लीजिए। उसी के लिए मैं आपके लिए एक टिप्स लेकर आया हूँ, एक एक ट्रिक लेके आया हूँ। बहुत ही टेस्ट करके उस पर मैंने अच्छे से वर्क किया, उसको अच्छे से समझा, उसको अच्छे से परखा, उसे जाना, इसलिए मैं आपको उसे आज रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। और ईज़िली आपको ब्लेंडिंग करने के लिए वो आपके घर में भी ईज़िली आपके पास अवेलेबल रहेगा। ऐसी बात नहीं है कि वो बहुत ही महंगा है, वो आपके घर में मिल जाएगा ईज़िली। और उसे कैसे यूज़ करना है, अच्छे से यूज़ करना है, वो इस वीडियो में आपको अच्छे से पता चलेगा। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, अच्छे से सारी स्टेप्स को समझिएगा और आप जैसे कि देख सकते हैं आपकी लेफ़्ट साइड का अपना स्पेक्स जो है वो भी ऑलमोस्ट कंप्लीट होने को आ चुका है। आउटलाइन की वीडियो मैंने जैसे आपको बताया था, आपको वीडियो देख सकते हो। अगर अपना बिल्कुल परफेक्ट आउटलाइन चाहिए आपको तो फिर आप वो वीडियो में जाके देख सकते हो, चैनल पर भी मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसका लिंक दे दूंगा। और ये पार्ट वन है, आगे मैं आपको बता रहा हूँ, और इसके फोर पार्ट्स और आएंगे, यानी कि फाइव पार्ट्स में टोटल हमारी ये वीडियो कवर होएगी। और यहाँ जाके हमारे स्पेक्स कंप्लीट होते हैं। सॉरी गाइज, मैं थोड़ी सी आ, मेरी क्लिप कट हो चुकी थी, प्लीज़ उसके लिए मेरे को माफ़ कीजिएगा। आइज़ की कैसे मैंने आ, इस पर थोड़ा सा वर्क किया था, बट टेंशन मत लीजिए, वो मैं आपको लेफ़्ट वाली आई में अच्छे से पूरा दिखाऊंगा। इस वाली आई में मैंने सबसे पहले जो आपको ये ब्लैक ब्लैक सी एक लाइन दिख रही है, विड्थ जिसकी थोड़ी ज़्यादा है, इसको मैंने पहले ड्रॉ किया था सॉफ्ट charcoal pencil से। पूरे स्केच में सॉफ्ट charcoal pencil का ही यूज़ होने वाला है। इसको मैंने हल्का सा शेड करके मैंने ब्लेंड किया था। ब्लेंडिंग के लिए भी मैं आपको दिखाऊंगा, जैसे कि पहले बोल चुका हूं, मैं दिखाऊंगा कि मैंने किस चीज़ से ब्लेंड किया है। अभी मैं थोड़ा सा डिटेलिंग दे रहा हूं इसमें, आप रेफरेंस में से देख देख कर बिल्कुल आई में डिटेलिंग देना, बिल्कुल हर एक चीज़ आपको रेफरेंस में से ही देख देख कर देनी है। जैसे कि मैंने रेफरेंस साइड में रख रखा है, आपको भी एक रेफरेंस अपना साइड में रखना होगा। आपको एक बात बताता हूँ, रेफरेंस में से ही देख के करिएगा, और आ, क्या कहते हैं, रेफरेंस में से ही देख के करिएगा तो आपका पोर्ट्रेट स्केच और निखर के आएगा। अगर आप किसी के स्केच में से देख कर करोगे तो उसमें आपको अपने स्किल्स नहीं दिखेंगे। अब आप कहोगे कि ये तो ब्रश यूज़ कर रहा है सिंपल, जी हाँ ब्रश तो यूज़ हो ही रही है, ब्रश तो मेजर टूल है, बट इससे भी ब्रश एक माइनर टूल है, बस इससे भी एक मेजर टूल है, वो आपको आगे दिखने वाला है। ब्रश तो हाँ जी आपको ये लेनी पड़ेगी, आपको ये करना पड़ेगा। ये भी मार्केट से ईजिली आपको फोर्टी थर्टी रुपीज़ में अवेलेबल है। मेकअप मेकअप की आपकी आसपास में मार्केट में जो दुकान होगी वहाँ से मिल जाएगी आपको ये दोनों ब्रश, ठीक है। और अभी आप देख सकते हैं मैं रेफरेंस में से देख देख कर हर एक लाइन को, आईज की लाइन को ड्रॉ कर ले रहा हूँ पहले तो, और फिर इसको हम ब्लेंड करेंगे अच्छे से। अभी मैं बिल्कुल अच्छे से हर एक लाइन देख देख कर ड्रॉ कर ले रहा हूँ सारी की सारी। आपको भी बिल्कुल रेफरेंस में से वैसे का वैसे ही एज इट इज़ देख देख कर ही ड्रॉ करना है, जल्दी बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपको बेटर रिजल्ट्स के लिए पेशेंस रखना ही पड़ेगा। इस स्केच में ब्रश का बहुत ही माइनर यूज़ है, बट यूज़ बहुत अच्छा है। ब्रश हमारा क्या है ना कि ईजिली ब्लेंड कर देती है जो हमारी, जैसे कि आप समझिए बात को, एक तरफ आपने करी है डार्क ब्लेंडिंग और एक तरफ आपने करी है लाइट लाइट ब्लेंडिंग, उन दोनों को एक कॉन्ट्रास्ट में लाने के लिए, उन दोनों की जो बीच का डिफरेंस होता है उसे मिटाने के लिए, उन दोनों को एक कॉन्ट्रास्ट में लाने के लिए ब्रश का यूज़ होता है। सारे टूल्स का भी एक यूज़ आएगा। ब्लेंडिंग टूल बेस्ट कौन सा है वो भी मैं एक वीडियो निकालूंगा आप लोगों के लिए, ताकि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएं। और अभी मैं नीचे आई का नीचे वाला पार्ट ड्रॉ करना शुरू कर दिया है मैंने यहाँ पर, और आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने फिर से रेफरेंस में से देख देख कर एज इट इज़ ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ। एंड आपको बिल्कुल लाइट हाथ से इस पर वर्क करना है, ब्लेंड भी करो तो लाइट हाथ से करना पड़ेगा। सभी काम आपको बिल्कुल पेशेंस से और लाइट हैंड से करना होगा, यानी कि ऐसा नहीं कि आप कहीं पे डार्क कर दे रहे हो और कहीं पे लाइट कर दे रहे हो, यूनिफॉर्म मेथड से चलना पड़ेगा। इसके लिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डिटेलिंग वर्क देने के लिए मैंने यूज़ किया था डोम्स की इरेजर का, जो आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की वैल्यू कॉस्ट में जो वर्थ इट है वो आपको ईजिली मार्केट में अवेलेबल है, आपकी स्टेशनरी पे ईजिली आपको मिल जाएगी। आपको टोम्बो मोनो इरेजर की ज़रूरत नहीं है। मैं टोम्बो मोनो इरेजर और डोम्स इरेजर के बीच में भी एक वीडियो डिफरेंस की निकालूंगा, मैं आपको बताऊंगा कि दोनों में से कौन सी बेस्ट इरेजर्स हैं। और मेरे हिसाब से देखा जाए तो टोम्बो मोनो से बेहतरीन हमारी डोम्स की इरेजर है, जो हमें सस्ती भी पड़ती है और हमें बेहतर रिजल्ट भी मिलते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने लेफ़्ट आई को ड्रॉ करना शुरू शुरू कर दिया है। यहाँ पे भी मैंने थोड़ा सा ब्रश का यूज़ किया है। यहाँ पे मैं ब्रश का इसलिए यूज़ कर रहा हूँ और अपने जो सीक्रेट टूल है उसका इसलिए यूज़ नहीं कर रहा हूँ ताकि जो आई है वो बिल्कुल वो भी हम ओल्ड मैन का पोर्ट्रेट स्केच बना रहे हैं। इसमें हमें बिल्कुल सारी जगह कॉन्ट्रास्ट चाहिए होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने कॉन्ट्रास्ट लाया है। रेफरेंस में मैंने देखा कि कहीं पे इतना डार्क नहीं था जहाँ मैंने इतना डार्क कर दिया है। आपको एक आराम से एक सिंपल इरेजर ले लेनी है। उसका जो गोल वाला हिस्सा है, स्क्वायर वाला हिस्सा उसे मत कीजिएगा, नहीं तो उस पर लाइन पड़ जाएंगी, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। गोल वाला हिस्सा है उससे थोड़ा सा आपको डॉट्स टाइप स्ट्रक्चर यानी कि उस पर टैप करना है चार से पाँच बार, ताकि वो थोड़ा सा रेफरेंस से मिलता जुलता, जैसे कि उस पर लाइट पड़ रही है, जिस डायरेक्शन में उससे लाइट पड़ रही है, ताकि वो वहाँ पर ऐसी रेफरेंस हमें निकाल के दे सके। हाँ जी, जैसा कि आप बिल्कुल देख सकते हैं मैं कैसे रेफरेंस में से देख देख कर अच्छे से बिल्कुल जहाँ जहाँ पर मेरे को डार्क एरियाज दिख रहे हैं पहले तो मैं वहाँ पर charcoal pencil का यूज़ करता हूँ। और आपको जहाँ पर वाइट एरियाज दिखते हैं वहाँ पर आपको charcoal pencil का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो वहाँ पर आपकी ये ब्लेंडिंग हो जाएगी और फिर आपको डिटेलिंग वर्क इसमें नहीं दिखेगा। याद रखिए कि ये हमारा पोर्ट्रेट स्केच है, यहाँ पर हमें डिटेलिंग का वर्क दिखाना पड़ेगा। आपको अभी डिटेलिंग थोड़ी सी दिख नहीं रही होगी, पर जो मैं एक फाइनल पार्ट निकालूंगा उसमें पूरे स्केच की थोड़ी छोटी जो छोटी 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 से छोटी डिटेलिंग होगी उस पार्ट में हम वो डिटेलिंग्स करेंगे। एंड यहाँ पे जो इसका एक छोटा सा हिस्सा था, आपको जैसे कि पता है ना, जैसे कि ओल्ड मैन जो हमारे होते हैं उनको उनकी स्किन प्लेन नहीं होती। हमारे यंगस्टर की तो स्किन प्लेन होती है, बट ओल्ड मैन की या ओल्ड पीपल्स की जो स्किन होती है उसमें थोड़े से धब्बे होते हैं, जैसे कि आपको पता है। तो आपको बिल्कुल थोड़ा सा रफ काम करना पड़ेगा, हल्का सा जहाँ जहाँ पर रेफरेंस पे दे रखा होगा। मैंने वापस से अगेन यहाँ पर डोम्स की इरेजर का यूज़ किया है एंड वापस से मैंने थोड़ा सा ब्लेंड किया ताकि वो अलग दिख रहा था। और देख ही सकते हैं हम जैसे कॉन्ट्रास्ट आया है, ब्रश से कॉन्ट्रास्ट आया है, वापस से इसमें कॉन्ट्रास्ट आया। और हम यहाँ पर दे रहे हैं थोड़ी सी डिटेलिंग के लिए लाइन, जैसे कि लाइन हमें रेफरेंस में दिख रही है। कॉन्ट्रास्ट में अगेन लाने के लिए हमने ब्रश का यूज़ किया है। अब हम आइज़ के नीचे वाला पार्ट ड्रॉ करने वाले हैं। इसको हम ब्रश से ही दोनों, आप एक फ़र्क देखिएगा कि हमने दोनों आइज़ को आ, क्या कहते हैं अपनी उसे ब्रश से ही ब्लेंड किया है। अभी मैंने टूल का उसको यूज़ यहाँ पर नहीं किया है, अगले पार्ट में उसका यूज़ आपको पता चल जाएगा। बट आपको आइज़ के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा, अगर आप ये वाला पोर्ट्रेट स्केच बना रहे हैं, रियलिस्टिक स्केच बना रहे हैं, तो आप आइज़ में ब्रश का ही यूज़ करिएगा। ब्रश एक कॉन्ट्रास्ट देने वाला टूल है, आप देख सकते हैं जैसे वो कहीं भी आपको अलग नहीं सीन करेगा, बिल्कुल अच्छा और बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलने वाला है। ऐसा करके आप देख सकते हैं आइज़ अपनी कितनी आ, बिल्कुल एब्सोल्युटली फाइन लग रही है। अभी थोड़ा सा इसमें डिटेलिंग का वर्क रह रहा है। एंड अगर आपको ये वीडियो सही लग रही है, इंफॉर्मेटिव लग रही है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा एंड अपने आर्टिस्ट फ्रेंड के साथ इसे शेयर करिएगा। एंड गाइज अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलने वाली हैं। इस पोर्ट्रेट स्केच के चार पार्ट्स आने वाले हैं, एक्साइटेड हैं आप भी और मैं भी उन चार पार्ट्स को लॉन्च करने के लिए। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने डोम्स की रेजर का डिटेलिंग के लिए वर्क यूज़ किया है। आपको इतना अच्छा प्रीशियस टाइम देने के लिए थैंक यू. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अब के लिए बाय बाय।